जय हिंद friends, welcome to my OPC YouTube channel study material A to Z. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बड़ी भर्ती के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपकी रेलवे के द्वारा यहाँ पे कांस्टेबल और एसआई के पदों पे यहाँ पे जारी। दोस्तों, काफ़ी सारे कैंडिडेट हैं जो कि आरपीएफ के द्वारा यहाँ पे काफ़ी समय से भर्ती यहाँ पे कंडक्ट नहीं हुई है और उसी दौरान यहाँ पे आप बहुत ज़्यादा जो है सर्च कर रहे हैं। हालांकि हमने दोस्तों कोई ऐसी वीडियो जो है आपकी आरपीएफ के रिगार्डिंग नहीं बनाई है, बट दोस्तों अब जो है इस वीडियो में हम कम्प्लीटली आपको जो है डिस्कस करने वाले हैं आरपीएफ के बारे में, क्योंकि आरपीएफ का दोस्तों एक नोटिस जो है यहाँ पे जारी किया गया है। तो ये नोटिस जो है आपका क्या रहेगा, सभी जानकारी इस वीडियो में हम जो है लेने वाले हैं। तो कोई भी अपडेट होती है सबसे पहले आपको चैनल पे अपडेट कर देते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों। और अगर आप हमारी वेबसाइट पे आएंगे study material A to Z dot in, तो यहाँ से भी आप नोटिस को डाउनलोड कर पाएंगे। अगर यहाँ पे आपको नोटिस किसी कारण से नहीं मिल पाता है तो दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम और WhatsApp Group दोनों का वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक प्रोवाइड करवा रखा है, तो आप वहां पे आकर जो है सभी जितने भी नोटिफिकेशन होते हैं या भी दोस्तों आपके कितनी भी जो भी आपकी भर्ती आपकी ऑल इंडिया बेस पे जारी की जाती है, तो हमारे WhatsApp Group भी हैं दोस्तों, काफ़ी सारे WhatsApp Group हैं, परंतु आप केवल एक ही ग्रुप में जो है यहाँ पे ऐड हो जाइएगा। तो चलते हैं दोस्तों, जो आरपीएफ के द्वारा नया नोटिफिकेशन यहाँ पे रिलीज किया गया है। सो गाइज, आप सभी को पता होगा, अगर नहीं पता है तो बता देता हूं कि जो आरपीएफ की जो भर्ती है वो रेलवे बोर्ड के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे बोर्ड के द्वारा यहां पे कंडक्ट करवाई जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जो आरपीएफ है उसके रिगार्डिंग स्पष्ट यहाँ पे लिखा गया है कि इन्हीं के रिगार्डिंग यहाँ पे जो है नोटिस पब्लिश किया गया है। काफ़ी सारे कैंडिडेट हैं कि सर भर्ती जो है बारह हज़ार पदों पे आएगी या दस हज़ार पद होंगे या फिर दोस्तों नौ हज़ार पद होंगे। तो यहाँ पे अभी भर्ती का कोई खुलासा नहीं किया गया है, बट दोस्तों आपकी 2018 के बाद कोई भर्ती यहाँ पे कंडक्ट नहीं हुई है। तो माना जा रहा है कि जो आपकी कांस्टेबल और एसआई के पदों पे जो रिक्रूटमेंट आएगी वो एक बड़े पदों पे वैकेंसी यहाँ पे होने वाली है। ये नोटिस आपकी किन कैंडिडेट के लिए है वो भी हम जो है बात करेंगे, साथ में आपको जो है पूरा जानकर रखना है, क्योंकि अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो भी आप सभी के लिए यहाँ पे इम्पोर्टेंट नोटिस रहने वाला है। नोटिस में क्या कहा गया है वो चीज़ जो है डिस्कस कर लेते हैं दोस्तों। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा।
अगर हम बात करते हैं सब्जेक्ट की दिया गया है, ये जो आपका नोटिस है वो अग्निवीर जो आर्मी भर्ती है उसको लेकर यहाँ पे जो है नोटिस आपका पब्लिश किया गया है। ये नोटिस ये कहता है कि दोस्तों जो अग्निवीर की जो भर्ती है, आप सभी ने दोस्तों जब आपका अग्निवीर वाला जो 2022 में नियम लागू हुआ था तो उस दौरान आपने काफ़ी सारी जो है आपको जो है प्रलोभन जो है आपको यानी आपको जो है कहा गया था कि आपको ये ये लाभ मिलेंगे और कुछ ने तो जो है कुछ ही कह दिया था। लेकिन यहाँ पे ये भी कहा गया था कि जो आपकी सेंट्रल की जितनी भी रिक्रूटमेंट होगी उनके अंदर आपको यहाँ पे जो आर्मी के अग्निवीर जो कैंडिडेट होंगे, जो चार साल के लिए जो भर्ती कंडक्ट होती है, अगर वो अदर यहाँ पे सेंट्रल की कोई भी जॉब देखते हैं तो उन्हें जो है रिलैक्सन यहाँ पे मिलने वाला है। और ये रिलैक्सन आपका एज में, साथ में आपका पीएफटी के अंदर भी आपका दोस्तों यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ें यहाँ पे कही गई थी। और इसके अलावा दोस्तों आपके जो अग्निवीर के जो कैंडिडेट हैं उनको जो है यहाँ पे जो है आपकी जो है बात यहीं पे की गई है कि जो अग्निवीर की कैंडिडेट हैं उनको जो आरपीएफ की जो रिक्रूटमेंट कंडक्ट होगी उसमें जो है आपका रिलैक्सन मिलने वाला है। क्योंकि दोस्तों अगर आप आर्मी अग्निवीर जो है ज्वाइन करते हैं तो आपको यहाँ पे ये फ़ायदा जो है दिखने को मिल रहा है कि आप तुरंत आरपीएफ को ज्वाइन कर सकते हैं, थोड़ा सा जो है आपका पेपर का मेहनत करके। पर दोस्तों सभी जगह जो है आपका यहाँ पे रूल जो है आपके धीरे धीरे करके जो है यहाँ पे लागू किए जा रहे हैं। आर्मी अग्निवीर के जो कैंडिडेट हैं, जो पास कैंडिडेट हैं, उन्हीं के रिगार्डिंग यहाँ पे जो है नोटिस दिया गया है। देख सकते हैं relaxation of Agniveer for recruitment railway protection दोस्तों उसके बाद प्रोटेक्शन फोर्स जो आपका यहाँ पे रेलवे प्रोटेक्शन स्पेशल फोर्स, और इसके साथ जो है आपको कहा गया है कि open market the post of constable, constable की जो भर्ती है उसमें जो है यहाँ पे जो है क्या-क्या छूट दिया जाएगा ये भी नोटिस में यहाँ पे दिया गया है। सो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये जो है पूरा यहाँ पे नोटिस दिया गया है जिसको आप आसानी से पढ़ सकते हैं। ये नोटिस आपको टेलीग्राम चैनल पे हमारे मिल जाएगा। दस परसेंट रिलैक्सन मिलेगा दोस्तों आपको अग्निवीर के जो कैंडिडेट हैं पोस्ट कांस्टेबल इन आरपीएफ। उसके बाद यहाँ पे एज में रिलैक्सन मिलेगा आपको पाँच साल का। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपको स्पष्ट कही गई है कि दोस्तों ये जो आपकी चार साल की जो भर्ती है वो, क्योंकि दोस्तों आपकी आर्मी अग्निवीर की जो भर्ती है वो आपका अभी ज्वाइनिंग हुआ है, किसी का भी चार साल कंप्लीट नहीं हुआ है। तो ऐसे में यहाँ पे जो है दोस्तों ये भी लग रहा है कि जो भर्ती है वो आपका आरपीएफ जो है जल्दी लेकर आ रहा है और ऐसे नोटिस इसीलिए निकाल रहा है ताकि आपको अगवा किया जा सके। और आरपीएफ की जो भर्ती है वो जल्दी आपको दोस्तों आधिकारिक नोटिफिकेशन जो आपका फुल नोटिफिकेशन होगा उसके साथ ही यहाँ पे दोस्तों दिया गया है कि फिजिकल जो इफिशियंसी टेस्ट होता है उसमें भी यहाँ पे अग्निवीर के जो कैंडिडेट होंगे उनको यहाँ पे छूटें मिलने वाली है। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो ये नोटिस यहाँ पे आया हुआ है और इस नोटिस का यही जो है आपका कंक्लूजन लिखता है, निकलता है कि आपकी वैकेंसी दोस्तों आरपीएफ जो है जल्दी जो है लेकर आ रहा है, क्योंकि ये नियम लागू करके ही आरपीएफ लेकर आएगा। लेकिन आप देख पा रहे हैं दोस्तों कि ये भर्ती आपकी चार साल कंप्लीट अभी हुए नहीं है और अगर ये भर्ती के अंदर ऐसा रूल लागू होता है तो इस भर्ती के अंदर आपके जो है कैंडिडेट ज़्यादा जो है इसका बेनिफिट नहीं ले पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे चार साल किसी का कंप्लीट अभी जो है नहीं हुआ है। क्योंकि एक चीज़ ये भी कहा गया है क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं जो केवल एक साल या दो साल अगर ज्वाइनिंग कर ली है और उसके बाद जो है यहाँ पे तो उनको रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। ये छूट आपकी चार साल कंप्लीट करने वाले कैंडिडेट को ही मिलने वाली है। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पे जो आपकी भर्ती है वो बहुत जल्द जो है जो है होने के पूरे पूरे चांस बन रहे हैं कि जून महीने के जो है एंड तक दोस्तों आपका यहाँ पे नोटिफिकेशन भी आरपीएफ के द्वारा यहाँ पे जारी किया जा सकता है। और दोस्तों जुलाई तक जो है आवेदन भी ऑनलाइन यहाँ पे लिए जा सकते हैं और ये जो भर्ती है वो आपकी दसवीं पास प्लस दोस्तों बारहवीं पास कैंडिडेट के लिए यहाँ पे रिक्रूटमेंट जो है जल्दी जो है आने वाला है। तो ये दोस्तों आपके यहाँ पे जो है काफ़ी सारे कैंडिडेट जो हैं बार बार जो है कमेंट कर रहे थे और पूछ रहे थे व्हाट्सएप पे कि सर ये जो भर्ती आपकी आया हुआ है तो ये यहाँ पे जो है उसके बारे में कुछ बता दीजिएगा और क्या ये भर्ती जो है जल्दी जो है आपका कंडक्ट होने वाला है। तो ये थी दोस्तों पूरी संपूर्ण जानकारी इस भर्ती के रिगार्डिंग जो आपकी यहाँ पे रेलवे के द्वारा नई रिक्रूटमेंट आरपीएफ की जो नोटिस है वो यहाँ पे निकाली गई है। उम्मीद करते हैं कि यार वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।